आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is how many times are the hour hand and the minute hand of a clock are at right angle during the motion from 1 pm to 10 pm. ठीक है, तो हमें फाइंड आउट करना है कि 1 pm से 10 pm के बीच में, यानी ये जो टोटल ड्यूरेशन है 9 आवर्स का, इस ड्यूरेशन में टोटल आर एन और minute hand कितने टाइम्स राइट एंगल पे क्रिएट होंगे। ठीक, तो ये हमें फाइंड आउट करना है नंबर ऑफ टाइम्स। सो देखिए हर आवर में यानी हर घंटे में टोटल 2 टाइम्स जो minute hand और hour hand है जो दो बार राइट एंगल पे आती है। अब क्यों आती है? सो देखिए सबसे पहले अगर हम सपोज करें 1 से लेकर 2 पीएम के बीच में, तो 1 से लेकर 2 पीएम में देखिए दो बार कैसे आएगा, तो सबसे पहले ये आएगा 135 पे, 135 पीएम पे इन दोनों minute hand और hour hand के बीच में जो एंगल है वो होगा 90 डिग्री का। दूसरा होगा यहाँ पे 150 पीएम पर, ठीक, इनके बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री का होगा। तो इसी तरीके से हर आवर में 2 टाइम्स ये जो मिनट दोनों हैंड्स हैं क्लॉक के वो 90 डिग्री पे होंगे। अब टोटल आवर्स है हमारे पास 9, तो therefore the total number of times is equal to 9 into 2, क्योंकि हर आवर में है दो बार, so that is equal to total 18 times. So correct answer is C option.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।